उत्तर प्रदेश की हरदोई पुलिस तथा प्रशासन ने गैंगस्टर अपराधियों और माफियों के खिलाफ बड़ी कार्यवाही की है। आपको बता दें कि थाना बेनीगंज तथा कोतवाली शहर के अंतर्गत आने वाले शराब माफिया विकास गुप्ता और सुनील गुप्ता की चौसठ लाख की कीमत की संपत्ति को जब्त किया गया है। वहीं एस पी अनुराग वत्स ने बताया कि हरदोई पुलिस तथा प्रशासन द्वारा गैंगस्टर अपराधियों और माफियों के खिलाफ कार्यवाही की गई है। विकास गुप्ता और खाद्यान्न माफिया विजेंद्रनाथ गुप्ता के खिलाफ बड़ी कार्यवाही करते हुए चौसठ लाख की संपत्ति को जब्त किया गया है। इस कार्यवाही को हरदोई पुलिस और राजस्व विभाग की टीम ने संयुक्त रूप से अंजाम दिया है। हरदोई से संवाददाता शाहिद अली की रिपोर्ट।
सर जी, गैंगस्टर के विरुद्ध कुछ कार्रवाई की गई, क्या कार्रवाई सर?
देखिए, मैं स्पष्ट रूप से बता दूं कि जनपद हरदोई में पुलिस और प्रशासन द्वारा जो हरदोई में कुछ माफियाएं चिन्हित किए गए हैं उनके खिलाफ बड़ी सख्त कार्रवाई शासन और पुलिस हेडक्वार्टर के द्वारा जो निर्देश दिए गए हैं, जो हमारे आई जी मैम और ए डी जी सर ने निर्देश दिए हैं, उनके क्रम में कार्रवाई की गई है। इसमें अभी तक दो माफिया, जो एक शराब माफिया है और एक खाद्यान्न माफिया है, उन माफियाओं की संपत्ति चिन्हित करके उनको कुर्क किया गया है। इसमें मैं आपको बता दूं कि थाना बेनीगंज में विकास गुप्ता जो शराब माफिया है, इसकी लगभग तीस लाख की प्रॉपर्टी, जिसकी मार्केट वैल्यू तीस लाख है, इसको आज कुर्क किया गया है। और साथ ही कोतवाली शहर में जो एक खाद्यान्न माफिया है जिसका नाम है विजेंद्र और और इसका साथी जिसका नाम है सुशील, इन दोनों माफियाओं की भी लगभग चौंतीस लाख की प्रॉपर्टी कुर्क की गई है और जिसको मौके पर जाकर हमारी राजस्व की टीम और पुलिस टीम द्वारा जाके कुर्क किया गया है। और ये बहुत ही स्पष्ट हरदोई पुलिस और प्रशासन का ये संदेश है कि जो भी माफिया किसी प्रकार की आपराधिक प्रवृत्तियों में जो संलिप्त हैं उनके खिलाफ इस प्रकार से गैंगस्टर एक्ट में चौदह एक्ट के तहत हमारी कार्रवाई, संपत्ति जब्तीकरण की कार्रवाई जारी रहेगी और सारी पुलिस टीम और राजस्व टीम को इसके लिए स्पष्ट रूप से निर्देशित कर दिया गया है। आगे भी ये कार्रवाई जारी रहेगी।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।